Good morning and welcome to Curiously Education. दोस्तों मैं हूं Prashant Mavani. I hope you are learning good. You are watching the Hindu Analysis. आज 11th January 2023 है। दोस्तों एग्जामिनेशन को लेकर, प्रिपरेशन को लेकर कोई भी डाउट्स, कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरीज हैं तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं on this address, that is curiously education at gmail dot com. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले टॉपिक की। ये द हिंदू का आर्टिकल है। इस आर्टिकल को लिखा है हमारे मिनिस्टर पीयूष गोयल साहब ने और इसका नाम है the beginning of India's cultural renaissance. Kashi Tamil Sangamam, right. ये एक एक महीने लंबा, एक महीने चलने वाला एक संगमम, यानी कि एक संगम जो है वो रखा गया। और इसमें क्या हुआ कि इसमें जो तमिल कल्चर है उसको डिस्प्ले किया गया काशी में। और पीयूष गोयल साहब लिखते हैं कि ये एक नए युग की शुरुआत है और यहाँ पर जो नॉर्थ एंड साउथ दो एक डिवीजन हो जाते हैं। हम देखते हैं कि इंडियन हिस्ट्री में भी जो नॉर्थ रीजन है तो अपना एक कल्चर है, साउथ जो है तो उसका अपना एक यूनिक कल्चर है। तो ये जो काशी तमिल संगम है, ये संगमम कहें या संगम कहें, तो ये जो फ्यूजन है, तो ये फ्यूजन की वजह से क्या हुआ कि हमारा जो एंशिएंट इंडिया का जो ट्रेडिशन है तो इसका एक फ्यूजन हुआ और इसका लॉन्ग टर्म रिजल्ट ये होगा कि कल्चरल ग्रोथ भी होगा हमारे देश का और इसके साथ साथ इकोनॉमिक ग्रोथ जो है इसको भी बूस्ट करेगा। आप जानते होंगे कि एक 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 प्रकार का प्रोग्राम चल रहा है जिसका नाम है एक भारत श्रेष्ठ भारत। तो इसी के तहत और इसी एक भारत श्रेष्ठ भारत को बढ़ावा देने वाला ये एक काशी तमिल संगम है। काशी की बात करें तो ये दुनिया के सबसे पुराने शहरों में से एक है और तमिलनाडु जो है वहाँ पर जो लैंग्वेज बोली जाती है तमिल लैंग्वेज, इसके बारे में शायद आप नहीं जानते होंगे, जानते होंगे क्योंकि इससे पहले भी मैंने ये बात जो है वो बताई है, पास्ट में मैंने इस चीज़ को डिस्कस किया है कि तमिल लैंग्वेज जो है ये दुनिया की सबसे पुरानी लैंग्वेज है, राइट। बहुत कम लोग इस फैक्ट को जानते हैं, but Tamil language is one of the oldest in the world. और भारत के सिविलाइजेशन की बात करें, हमारी सभ्यता की बात करें, तो ये दो पिलर्स हैं। काशी जो है वो एक पिलर है और तमिल लैंग्वेज जो है वो एक पिलर है। और आप देखिए दो पुराने पिलर्स जो हैं उसको आज के नए ज़माने की फैसिलिटीज़ के माध्यम से फ्यूजन इसका क्रिएट किया जा रहा है।
Arts, music, craftsmanship, philosophy, spirituality, literature, ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक्सचेंज की गई। और ये जो संगम है इसने एक यूनिक प्लेटफॉर्म क्रिएट किया और जो हमारी एंशियंट नॉलेज है, एंशियंट हमारा जो हमारी जो धरोहर धरोहर है, हमारा जो हेरिटेज है, उसको रीडिस्कवर करना, उसको इंटीग्रेट करने का काम जो है वो किया है। और आज का जो हमारा मॉडर्न थॉट है, फिलोसॉफी है, टेक्नोलॉजी है, आज की नई जो क्राफ्टमैनशिप्स हैं, तो इन सारी चीज़ों को इन सारी चीज़ों के माध्यम से ये दो पुरानी संस्कृति जो है इसको जोड़ने की कोशिश की गई है वाया दिस संगम। इसी के साथ साथ ये इनोवेशन को बूस्ट करेगा, राइट। आर्टिस्ट्स हैं, आर्टिसंस हैं, वीवर्स हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, ट्रेडर्स हैं, इन सब के लिए यहाँ पर फ़ायदा होगा। इसी के साथ साथ वाराणसी जो है वो बनारसी सिल्क साड़ी के लिए काफ़ी फेमस है और कंचीपुरम जो है वो भी सिल्क साड़ी के लिए काफ़ी फेमस है। तो जो सिल्क साड़ी बनाने वाले जो लोग हैं नॉर्थ और साउथ के, तो ये भी एक दूसरे के साथ you know एक दूसरे के साथ कोलाबरेट करेंगे, एक दूसरे से बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे। तो ये जो संगम था तो इसका फोकस टेक्सटाइल भी रहा। भारत सरकार ने 2030 तक टेक्सटाइल के एक्सपोर्ट का टारगेट रखा है 100 बिलियन डॉलर्स और इंडिया की जो टेक्सटाइल मार्केट है उसके बारे में ये कहा जाता है कि इसका ग्रोथ जो है ये 12 से 13 परसेंट होगा और 2047 तक, यानी कि आने वाले 25 सालों के अंदर जब हमारा देश एक डेवलप्ड देश बन जाएगा तो उस समय पर भारत की टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है इसकी साइज हो जाएगी 2 ट्रिलियन डॉलर्स और एक्सपोर्ट जो है इस सेक्टर के वो डबल डिजिट से ग्रो हो रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने 5F formula दिया है, तो इसमें फार्म है जहाँ पर हम कॉटन और ये सारी चीज़ें उगाते हैं, silk etcetera, fibre, fabric, fashion and foreign. Foreign का मतलब है कि एक्सपोर्ट करना। तो ये सारी चीज़ों की वजह से ये सेक्टर जो है वो एक्सपांड हो रहा है, ग्रो हो रहा है और इस, इसका फ़ायदा जो है वो किसानों को भी होगा, वीवर्स को भी होगा। And let me tell you कि टेक्सटाइल जो सेक्टर है तो इसको लेबर इंटेंसिव सेक्टर कहा जाता है। Let me write it down here, labour intensive. इसका मतलब यह है कि ये एक ऐसा सेक्टर है जिसमें बहुत सारे लोग जो हैं वो काम करते हैं और जितना ये सेक्टर एक्सपांड होगा उतनी ज़्यादा जॉब्स हमारे देश में क्रिएट होगी। ये संगम जो है ये सिक्सटीन दिसंबर को ख़त्म हुआ और नेक्स्ट जो प्लानिंग है इस इवेंट की वो तमिलनाडु में रखी जाएगी और टेक्सटाइल सेक्टर जो है वो इस चीज़ को लेकर प्लान कर रहा है। तो इसके बारे में हमारे पीयूष गोयल साहब Times of India, sorry not Times of India, the Hindu में जो ये आर्टिकल लिखा है तो उसमें लिखते हैं कि ये भारत का जो कल्चर है उसका एक नया युग है, एक नया उदय हो रहा है और इससे हमारे देश को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, होलिस्टिक फ़ायदा होगा, इकोनॉमिकल फ़ायदा होगा, कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से फ़ायदा होगा। तो it's a good thing, right. Moving on to the next topic, Barking up the wrong tree, the Hindu का ये आर्टिकल है। It's about e voting, remote voting to be precise. Election commission of India जो है इसने एक चीज़ अनाउंस की है, एक अपना इंटेंशन जो है वो अनाउंस किया है, दैट इज़ रिमोट वोटिंग की शुरुआत जो है वो करना चाहता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। अब ईसी यानी कि इलेक्शन कमीशन जो है उसने ये प्रपोज किया है कि वो एक आइसोलेटेड रिमोट वोटिंग मशीन्स का इस्तेमाल करेगा जिसको आरवीएम्स कहते हैं, राइट। हम ईवीएम्स के बारे में जानते हैं, then this are called RVMs, remote voting machines. और ये जो ईवीएम्स हैं उसके साथ जुड़े हुए होंगे। अब वे सारे लोग जो रिमोट वोटिंग के लिए एलिजिबल हैं, हु आर दिस पीपल? देखिए, हमारे देश में बहुत सारे लोग जो हैं वो माइग्रेंट्स हैं। माइग्रेंट्स इन द सेंस के उत्तर प्रदेश का एक सिटीज़न जो है, सिटीजन इन द सेंस के उत्तर प्रदेश का एक रेजिडेंट जो है वो फ़िलहाल गुजरात में जॉब कर रहा है और लंबे समय से वो गुजरात में रह रहा है। उसके सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो उत्तर प्रदेश के हैं, लेकिन वो काम कहाँ पर कर रहा है, अभी एग्जिस्टिंग वो जी रहा है गुजरात में। तो इलेक्शंस होंगे उत्तर प्रदेश में, तो वो सिर्फ वोट देने के लिए एक दिन के लिए वापस जाएगा तो दैट इज़ नॉट पॉसिबल, बहुत ही एक्सपेंसिव भी हो जाएगा उसके लिए और बहुत सारे दिन भी चले जाएंगे, तो वोट नहीं दे पा रहे हैं ऐसे लोग। This is just one example. तो इन सारे लोगों के लिए इलेक्शन कमीशन जो है वो आ, ये रिमोट वोटिंग जो है वो लॉन्च करना चाहता है। एंड सिक्सटीन्थ जनवरी की बात है, सिक्सटीन्थ जनवरी को 2023 की बात है, जब इलेक्शन कमीशन जो है वो अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ को अपने ये जो आरवीएम्स हैं वो दिखाने वाला है। अभी ये खबर हमारे पास आई है, लेकिन बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो उठते हैं। आ, पहला जो पॉइंट है डिस्कशन का वो ये है कि जो लोग रिमोट वोटिंग के लिए या फिर रिमोट वोटिंग करना चाहते हैं तो उनको क्या किसी प्रकार के हिंड्रेंस या फिर किसी प्रॉब्लम्स के बिना क्या वो अपना वोट जो है वो दे पाएंगे। फिर जो एक्सक्लूजन्स होंगे कि लेट्स से कि आपने उत्तर प्रदेश जो है तो वहाँ पर नहीं, आप गुजरात में अपना वोट देना चाहते हैं तो यहाँ से आपका नाम निकालना पड़ेगा, यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा, तो ये चीज़ें जो हैं वो कैसे हो जाएगी। और ऐसा ना हो कि अगर किसी को वोट रिमोट वोटिंग से डिनाई कर दिया जाए कि अगर रिमोट वोटिंग को इंट्रोड्यूस किया गया तो फिर ऐसा ना हो कि वो फिर गुजरात में, ये जो हमने एग्जांपल लिया था वो गुजरात में वोट देने के लिए जा रहा है लेकिन उसका नाम वहाँ पर है ही नहीं, तो ऐसी सिचुएशन ना हो, इसका भी ध्यान रखना पड़ेगा।
जो इनवैलिडेशन है कि एक जगह से नाम हटाना और दूसरी जगह पर ऐड करना, तो ये करेक्टली होगा नहीं होगा, इसमें क्या क्या इश्यूज होंगे, राइट। और आपको दो लिस्ट तैयार करने पड़ेंगे, एक लिस्ट में से व्यक्ति का नाम हटाना है, एक लिस्ट जो है उसमें उस व्यक्ति का नाम ऐड करना है। तो कहीं ऐसा ना हो कि गलती से किसी जगह पर उसका नाम ऐड हो जाए किसी जगह पर, तो ये एरर्स जो हैं इसके बारे में भी सोचना पड़ेगा। How will the votes, both the electronic votes and the VVPAT slips, be consolidated and counted? अब देखिए वीवीपैट स्लिप्स जो है वो जहां पर आपने वोट दिया वहां पर जनरेट होगी, और आपने वोट दिया किसी और राज्य के इलेक्शन के लिए, तो कैसे आप इसको काउंट करेंगे, कैसे इसको सिंक्रोनाइज करेंगे, तो ये भी एक बहुत बड़ा प्रश्न उठता है। और पोलिंग एजेंट्स जो हैं, राइट, वो कौन होंगे, रिमोट लोकेशंस पर जो पोलिंग एजेंट्स हैं तो उनको कैसे आप रखेंगे, और क्योंकि इलेक्शन जो है वो किसी और जगह पर हो रहा है, राइट। अगेन यही उत्तर प्रदेश और गुजरात का ही एग्जांपल हम कंटिन्यू करते हैं। तो जस्ट इमेजिन के गुजरात में इलेक्शन है या फिर उत्तर प्रदेश में इलेक्शन है और गुजरात में आपको पोलिंग एजेंट्स तो रखने पड़ेंगे, तो वो आप कैसे करेंगे। और ये सारे जो प्रश्न है फॉर एग्जांपल, राइट, तो ये ऐसा नहीं है कि ये चैलेंजेस सॉल्व नहीं हो सकते, लेकिन इस पर और ज़्यादा विचार विमर्श की आवश्यकता है। This is this is the thing. ये कुछ ऐसे टॉपिक्स अभी हमने जो क्वेश्चंस उठाए तो इन पर और ज़्यादा विचार विमर्श करने की, इसमें और गहराई में उतरने की ज़रूरत है कि आप आपके पास एक आरवीएम आ गया, इसका मतलब ये नहीं है कि अब लोग जो है वो रिमोट वोटिंग कर पाएंगे। बहुत सारे इश्यूज जो हैं वो इससे क्रिएट हो सकते हैं। Unfortunately, it appears that the election results are declared in India without any VVPAT audits at all. और ये बात भी सच है। क्या होता है कि रैंडमली आपको वीवीपैट जो है उसके उसकी जो ऑडिट है उसमें जो चिट्ठियां बनती हैं, जो स्लिप्स बनती हैं, रिसीप्ट्स हैं, तो उनको काउंट करना है, टैली करना है। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहा है कि आप पांच रैंडमली सिलेक्टेड ईवीएम्स जो हैं हर एक असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में आप ऐसे पांच रैंडमली सिलेक्टेड ईवीएम्स को लीजिए और फिर उनकी जो वीवीपैट की जो स्लिप्स हैं उनको आप मशीन के साथ कंपेयर कीजिए और देखिए कि मेक श्योर कीजिए कि सारी चीज़ें जो हैं वो बराबर चल रही है या नहीं। लेकिन ज़्यादातर केसेस में इसको फॉलो नहीं किया जा रहा है। और मॉडर्न कंप्यूटर और डिजिटल सिक्योरिटी जो है ये भी एक क्वेश्चन है, एक ख़तरा है। ऑफ कोर्स इसको हैक किया जाए, ये सारे प्रश्न भी हैं। और इसके साथ साथ ये जो वीवीपैट हमने ऐड किया, you know बहुत सारे देशों के अंदर ये ईवीएम्स जो हैं उनको यूज़ नहीं किया जा रहा है, जर्मनी में भी नहीं है और दूसरे ऐसे यूरोपियन देशों में नहीं है। तो भारत में भी ईवीएम्स को लेकर काफ़ी सारे प्रश्न उठे थे, तो इसीलिए ये वीवीपैट जो हैं उनको ऐड किया गया कि आपने मशीन में तो एक बटन दबाया, लेकिन इसी के साथ एक स्लिप जो है वो भी जनरेट हुई, एक फिजिकल स्लिप जनरेट हुई, ताकि आप इसको टैली कर सकें। तो वैसे ही ये रिमोट वोटिंग जो है तो इसमें भी यही एक वेरीफाइबल रोबस्टनेस की ज़रूरत है।
तो इसका सॉल्यूशन भी कुछ निकालना पड़ेगा, you know VVPAT, EVM और आरवीएम। अब ये कॉम्बिनेशन में कैसे बेस्ट तरीके से हम यूज़ कर सके इसके बारे में सोचना चाहिए। लेकिन ये जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का जो यहाँ पर स्टेप है, ऑफ कोर्स बहुत सारी चीज़ें बाकी है, लेकिन I would say कि ये एक राइट डायरेक्शन में तो स्टेप है ही। अब मैं ये राइट डायरेक्शन इसको क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि फ्यूचर में, आज नहीं भले पंद्रह साल के बाद, दस साल के बाद, लेकिन फ्यूचर में ऐसा ही होगा कि हम हमारे मोबाइल फ़ोन से या फिर हमारे पास जो भी उस समय पर जो गैजेट होगा, गैजेट के माध्यम से ही वोट दे पाएंगे। जस्ट इमेजिन कीजिए कि अगर आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या रहती है, मीन्स जनरली स्पीकिंग राइट, कोई भी किसी पर पैसों को लेकर ट्रस्ट नहीं करता है, तो अगर हम पैसे जो हैं वो डिजिटली जो बेनिफिशरीज हैं डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र दे सकते हैं, तो फिर वोट जो है वो क्यों नहीं दे सकते, राइट? डिजिटली अगर हम पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं तो फिर वोटिंग भी हो ही सकती है। अलग अलग प्रोग्राम्स, फॉर एग्जांपल केबीसी चल रहा है तो लोग केबीसी में जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं पैसे जीत रहे हैं, घर बैठो जीतो जैकपॉट ऐसा कुछ है ना, तो उसमें भी लोग जो है वो मोबाइल फ़ोन के माध्यम से करते हैं। बहुत सारे इंडियन आइडल और पता नहीं कितने अलग अलग शोज़ हैं, तो उसमें भी ऐसा होता है कि आप टेक्स्ट के माध्यम से, मोबाइल फ़ोन के माध्यम से, मिस कॉल के माध्यम से आप अपना वोट जो है वो दे सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये टेक्नोलॉजी है, इसको और ज़्यादा रोबस्ट बनाने की ज़रूरत है। और जो क्रिप्टो करेंसी के लिए जो एक ब्लॉकचेन का इस्तेमाल होता है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, तो इस पर भी ई वोट जो है या फिर ई वोटिंग सिस्टम जो है इसको क्रिएट की जा सकती है। I am not saying कि ये सारी चीज़ें ईजिली हो जाएगी, राइट, इसमें भी बहुत सारे चैलेंजेस रहेंगे, लेकिन फ्यूचर जो है वो ई वोटिंग का ही है, right. Moving on, the goes are off, Times of India का ये आर्टिकल है। देखिए, बार बार हम देखते हैं कि अलग अलग राज्यों में ये चीज़ हमें देखने को मिलती है, कैबिनेट वर्सेस गवर्नर या फिर governor versus cabinet. And when I say cabinet we are talking about the elected government, right. उस राज्य के जो सीएम हैं उनके और गवर्नर के बीच में इश्यूज होते रहते हैं। फॉर एग्जांपल तमिलनाडु है, केरला है, दिल्ली है, इसके अलावा भी कुछ राज्य हैं। और जब नरेंद्र मोदी साहब गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे, ये बात मैंने कई बार बताई है, लेकिन नए स्टूडेंट्स के लिए ये बताना चाहूँगा कि जब वो गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे तो उस समय पर यूपीए की सरकार थी सेंट्रल गवर्नमेंट में, और उस समय के जो गवर्नर थे वो गुजरात के उस समय के चीफ मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब के साथ इसी प्रकार का बिहेवियर जो है वो करते थे। तो उस समय पर ऐसा लग रहा था कि एक ऐसा व्यक्ति जो सीएम है और जब वो पीएम बनेगा तो देश में इस प्रकार के गवर्नर वाला जो टॉपिक है वो, या फिर गवर्नर और चीफ मिनिस्टर के बीच में जो इश्यूज होते रहते हैं, ये इश्यूज जो हैं वो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। अब तमिलनाडु के जो गवर्नर हैं आर एन रवि साहब, तो वो तमिलनाडु असेंबली जो हैं उसमें से बाहर निकल गए, वो चलकर बाहर निकल गए असेंबली में से। और इसके पीछे रीज़न ये है कि ट्रेजरी जो है, जो सरकार, जो चीफ मिनिस्टर और उनके जो मिनिस्टर्स हैं, ट्रेजरी जिनको हम कहते हैं, तो ट्रेजरी जो है उनको ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई कि जो स्पीच उनको देनी थी तमिलनाडु असेंबली में, तो ये स्पीच जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा लिखी जाती है, लेकिन उसका बहुत सारा टेक्स्ट जो है उन्होंने बोलते समय ओमिट कर दिया, यानी कि उसको कंसिडर नहीं किया, उसको रिजेक्ट कर दिया तमिलनाडु के गवर्नर आर एन रवि साहब ने। और इस प्रकार की चीज़ें हमें अलग अलग राज्यों में देखने को मिलती रहती हैं। नाउ द थिंग इज़ कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है वो ये है बिल्स को लेकर कि बिल्स जो लेजिस्लेचर के द्वारा, फॉर एग्जांपल जो आ, जो असेंबली के द्वारा कुछ बिल्स जो हैं जिनको पास किया जाता है बाय दी असेंबली और गवर्नर के पास पहुंचते हैं, तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 200 जो है वो क्या कहता है कि गवर्नर जो होते हैं उनको डिक्लेयर करना होता है कि या तो वो उस बिल को अपना एसेंट यानी कि अपना एक सिग्नेचर करके अपना ग्रीन सिग्नल दे दे, या फिर उस बिल को वो विथहोल्ड करे, राइट। तो ये चीज़ उनको बतानी है। इसके साथ या तो गवर्नर जो है ये बिल को प्रेसिडेंट के पास भेज सकते हैं, या तो ये बिल जो है वो वापस असेंबली को दे सकते हैं, चेंजेस जो है वो अपने सजेस्ट वो कर सकते हैं। अब ये बिल जो है, क्योंकि अगेन ये टॉपिक भी नया नहीं है, इसके बारे में भी हमने कई बार बात की है। चार ऑप्शंस हैं गवर्नर के पास, एक तो वो यस कह दे, एक तो वो नो कह दे, एक तो वो प्रेसिडेंट के पास भेज दे, राइट, और एक जो है वो मीन्स वो बिल जो है वो वापस भेज दे, वो असेंबली को दे दे। नो यानी कि उनको अगर कोई चेंजेस लग रहे हैं तो वो दे दे। तो फिर वो ये जो बिल है अगर हाउस जो है वो या तो जो चेंजेस गवर्नर ने रिकमेंड किए हैं उसको फॉलो कर सकता है या फिर उसको रिजेक्ट कर सकता है, और बिल वापस अगर गवर्नर को दिया जाए तो फिर गवर्नर को उस पर सिग्नेचर करनी ही होती है, ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्लियरली कहता है। लेकिन यहाँ पर जिस प्रकार से अलग अलग गवर्नर्स जो हैं ये बिल्स के ऊपर बैठ जाते हैं, बैठ जाते हैं यानी कि ना तो वो बिल पर यस कहते हैं, ना तो वो प्रेसिडेंट को देते हैं, ना तो वो रिटर्न करते हैं, राइट। बस ऐसा ही अपने पास वो बिल जो है वो पड़ा रहता है, ना तो वो साइन करते हैं, ना तो कोई एक्शन ले रहे हैं। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन का जो स्पिरिट है इसका वायोलेशन है, इसके लिए गवर्नर को वहां पर नहीं बिठाया गया है। और कॉन्स्टिट्यूशन और जुडिशियरी जो है वो इस चीज़ को लेकर, ये पेंडिंग बिल्स जो है इसको लेकर चुप हैं। तो इस पर एक और ज़्यादा क्लेरिफिकेशन की ज़रूरत है। और एक और चीज़ है, सारी छोटी छोटी चीज़ें जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन डिफाइन नहीं कर सकता। थोड़ी चीज़ें जो है वो लोगों को अपनी बुद्धि और जो बेस्ट रास्ता है उसका इस्तेमाल करते हुए चीज़ों को चलाना पड़ेगा। The breakdown of the governor cabinet relationship in many opposition ruled states is unfortunate. जैसे मैंने आपको बताया बहुत सारे opposition ruled state में ये चीज़ चल रही है, which is unfortunate for the country, unfortunate for our constitution, unfortunate for that particular state, और उन उस स्टेट में रहने वाले लोग के लिए भी ये जो है वो एक दुखद बात है कि गवर्नर और कैबिनेट के बीच में जो इश्यू है इसका इम्पैक्ट जो है वो लोगों पर हो रहा है। और गवर्नर जो है ये की इंटरमीडियरी होते हैं, सेंट्रल और स्टेट के रिलेशनशिप की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कड़ी होते हैं गवर्नमेंट, सॉरी गवर्नर। और सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उनके आंख और कान की तरह उनको काम करना है, उनके हाथ की तरह नहीं कि वो सरकार जो है वो उस राज्य की सरकार जो है उसका गला घोटे, इस प्रकार से अगर काम कर रहे हैं तो that is not good for our system. तो लेट्स होप लेट्स होप के इसका कोई एक लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन जो है वो निकाला जाए, क्योंकि ये प्रॉब्लम जो है ये साल में हम कितनी 10-15 बार अलग अलग राज्यों में होने वाले ऐसे इश्यूज जो हैं वो साल में 10-15 बार ये हम डिस्कस करते हैं। आप 2023 की शुरुआत हो चुकी है, राइट? तो आप देखिए this is the first time we are talking about it. 2023 के एंड तक, दिसंबर 2023 तक आप देखेंगे कम से कम 10-15 बार ये टॉपिक जो है वो अलग अलग राज्यों को लेकर यही टॉपिक जो है वो आपको पढ़ने को मिलता है, और ये नेशनल लेवल का टॉपिक बन जाता है। और ये सालों से चल रहा है, ये पिछले 10-15 साल से तो चल ही रहा है, उससे पहले भी चल रहा है, लेकिन पिछले 10 साल से 15 सालों से ये टॉपिक जो है वो हर साल जो है वो 10-15 बार आता आता है, आता ही रहता है, लेकिन इसका कोई लॉन्ग टर्म सोल्यूशन आज भी नहीं निकाला गया। Get well, अब beg your pardon, get wet, get well, Times of India का ये आर्टिकल है। जो वेटलैंड वेटलैंड्स इंटरनेशनल है इसका डेटा ये कहता है कि पिछले 30 सालों के अंदर भारत में लगभग, राइट, आप देखिए लगभग 5 में से 2 ऐसे वेटलैंड्स जो हैं हमारे वो बर्बाद हो गए हैं। 5 में से 2, यानी कि वी आर टॉकिंग अबाउट, अगर 100% की बात करें तो उसके 5 अगर हम टुकड़े करें तो 20%, 20% ऐसे 20, 20, 20, राइट, ऐसे 5 टुकड़े हो जाते हैं। तो वी आर टॉकिंग अबाउट के 5 में से 2 यानी कि लगभग 40% जितने हमारे वेटलैंड्स जो हैं, 40% जितने वेटलैंड्स पिछले 30 सालों के अंदर बर्बाद हो गए हैं। और हमारे जो वेटलैंड्स हैं उसमें से 40% जितने जो हैं वो ऐसे हैं, ये तो बर्बाद हो गए, lost nearly lost lost nearly 2 of 5 wetlands, और बाकी के जो 40% हैं वो एक्वाटिक एनिमल्स को सपोर्ट नहीं कर सकते, इतने ख़राब हो चुके हैं। Reason is unplanned infrastructure, pollution, over exploitation, reclamation, ये सारे मैन मेड कॉजेस की वजह से हमारे वेटलैंड्स जो है वो बर्बाद हो रहे हैं। अब वेटलैंड्स जो है वो इंपॉर्टेंट क्यों है? वेटलैंड्स जो हैं वो वाटर स्टोरेज के लिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि वेटलैंड्स का मतलब क्या होता है। बहुत सारे लोगों को शायद पता ना हो, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में मैं बताऊं तो मान लीजिए कि ये आपका एक शहर है, ये बड़ा आपका शहर है, इसमें छोटी बड़ी बिल्डिंग्स हैं इस शहर में, राइट, let's say residence और सारी चीज़ें आ गई। अब हमारे शहर के बाहर का जो लोकेशन होता है तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसे तालाब जैसी चीज़ें देखने को मिलती हैं, राइट। यहाँ पर अगर बारिश आएगी तो यहाँ पर पानी भरा हुआ होगा, राइट, घास होगा हर जगह पर, हरा घास और पेड़ होंगे। तो पानी जो एक्स्ट्रा वाटर है तो ये एक्स्ट्रा वाटर जो है वो यहाँ पर चला जाता है और यहाँ पर इकोसिस्टम जो है, पूरी इकोसिस्टम यहाँ पर रहती है। तो ये होते हैं वेटलैंड्स, राइट, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में। तो पानी स्टोरेज के लिए अच्छा है, एक्वीफायर के रिचार्ज के लिए बहुत ही अच्छा है, राइट। एक जो स्टॉर्म्स होते हैं तो उसके बफर के तौर पर भी ये काम करते हैं। जो बाढ़ आती है तो उसको कम करने में या फिर इसको मिटिगेट करने में भी काम करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट, ये नेचुरल कार्बन सिंक्स भी हैं। जो कार्बन हम एमिट करते हैं तो उसको नेचुरली एब्जॉर्ब करने का काम जो है वो भी ये वेटलैंड्स करते हैं। 75 ऐसे वेटलैंड्स हैं हमारे देश में जो लगभग एक मिलियन हेक्टेयर से भी ज़्यादा का एरिया, सरफेस एरिया जो है उसको कवर करते हैं। ये रामसर कन्वेंशन जो है उसके पार्ट हैं। और सबसे बड़ा जो हमारा वेटलैंड है सुंदरबन, तो सुंदरबन के जो वेटलैंड्स है तो इसमें भी 25% के मैंग्रोव्स जो है वो बर्बाद हो गए हैं। और इसके पीछे मेन रीज़न है जो डैम्स बनाए जाते हैं, राइट, तो इसकी वजह से ये बर्बाद होते जा रहे हैं। तो अगेन मैन मेड। और दूसरी ऐसी जगह है, फॉर एग्जांपल चेन्नई की बात करें तो वहाँ पर एनक्रोचमेंट और कंस्ट्रक्शन की वजह से अर्बन वेटलैंड्स जो है वो बर्बाद हो रहे हैं। वडोदरा की बात करें तो 30% जितने वेटलैंड्स जो हैं वो 2005 से लेकर 2018 के बीच में बर्बाद हुए। हैदराबाद में 55% जितने सेमी एक्वाटिक बॉडीज जो है वो बर्बाद हो गए। तो वेटलैंड्स हमारे नेचुरल शॉक एब्जॉर्बर्स हैं, इनको प्रोटेक्ट करने की हमें ज़रूरत है, वरना फिर हर साल अगेन ये भी कहानी जो है वो हर साल होती है, अर्बन फ्लड्स जिसको हम कहते हैं। हैदराबाद में अर्बन फ्लड हुआ था, वडोदरा में होता है, चेन्नई में होता है, मुंबई में होता है, दिल्ली में होता है, अहमदाबाद में, राजकोट में, हर हमारे शहरों में ये अर्बन फ्लड्स हो रहे हैं। उसके पीछे one of the main reason is wetlands को हमने बर्बाद कर दिया है। Broadcast news don't titillate, Economic Times का ये आर्टिकल है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने टीवी चैनल्स को प्रोग्राम एंड एडवर्टाइजिंग कोड्स जो है उसकी याद दिलाई है। और ये जो प्रोग्राम और एडवर्टाइजिंग कोड्स जो हैं ये कोई ऐसे इम्पोज नहीं किए जाते, ये थोपे नहीं जाते, राइट। ये जो है ये एक प्रकार के जर्नलिस्टिक एथिक्स हैं और कॉमन डिसेंसी जो है इसकी बात करते हैं ये। तो अब हमारी टीवी चैनल्स पर क्या हो गया है कि एक्सीडेंट्स, नेचुरल डिजास्टर, रायोट्स, ये सारी चीज़ें जो हैं इसकी तस्वीरें जो हैं वो दिखाई जाती हैं और ऑडियो विजुअल मीडिया जो है तो डिसेंसी इसका एक पार्ट होता है। सोशल मीडिया पर कुछ भी डाला जा सकता है, लेकिन टीवी जो है उस पर ऐसा नहीं किया जा सकता और ऐसा नहीं होना चाहिए। जो टीवी चलाने वाले लोग हैं तो उनको रिस्पॉन्सिबली ये मेक श्योर करना पड़ेगा कि ऐसी चीज़ें जो हैं वो ना हो। और जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है तो इस जो मीडिया की बात करें तो इसमें एक एथिक्स जो है वो भी ऐड हो जाते हैं। अब ये टॉपिक जो है वो न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि ऋषभ पंत जो है तो उनका कार एक्सीडेंट हुआ, इसके साथ एक टीचर जो है एक छोटे बच्चे को इतना मार रहे थे कि वो बेहोश हो गया। तो ये चीज़ें जो हैं ये न्यूज़ नहीं है, this are not news. ये एक मसाला आइटम्स जो हैं कि लोग जो हैं मीन्स लोगों के अंदर फियर, मैंने कई बार बताया है राइट, फियर को काफ़ी एक्सप्लॉइट किया जाता है। तो यहाँ पर यही है कि लोगों के अंदर ऐसी विजुअल्स दिखाकर लोगों के अंदर कहीं ना कहीं एक डर क्रिएट होता है और लोग जब डरते हैं तो वो चीज़ों को ज़्यादा देखते हैं। तो ऐसी चीज़ें जो है वो परोसी जाती हैं कि लोग जो हैं वो इस प्रकार का कंटेंट देखें और ये कंटेंट जो है वो हमारे दिमाग को भी ख़राब करता है। इसका फ़ायदा जो है वो दिखाने वाले को है, बाकी किसी का इसमें कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता है। तो इसकी जगह पर कुछ अच्छी चीज़ें जो हैं वो दिखाने की ज़रूरत है। तो ये चीज़ जो है वो सरकार ने मीडिया को बताया है। ड्रग स्क्राउज की बात करें, ट्रिब्यून का ये आर्टिकल है। एक इंटरनेशनल ड्रग सिंडिकेट जो है इसको बस्ट किया गया, इसको पकड़ा गया। लुधियाना में से ये ऑपरेट हो रहा था और बहुत सारे ऐसे बिजनेसमैन जो हैं वो बिजनेस के नाम पर मीन्स ऊपर से लगते हैं कि ये बिजनेसमैन है, लेकिन उनका सही धंधा जो है वो ड्रग स्मगलिंग का है। सिटी में वो ऐसी लेबोरेटरीज चलाते हैं जहाँ पर ड्रग्स जो हैं उनको बनाया जाता है। और एक गोल्डन क्रिसेंट का नाम आपने सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो इसको थोड़ा गूगल करके देख लीजिए। मैंने इसके इससे पहले गोल्डन क्रिसेंट और गोल्डन ट्रायंगल जो है तो इसकी तस्वीरें भी दिखाई थी मैंने। तो ये बेसिकली यही है कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान और फिर इसमें इंडिया ऐड हो जाता है, ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान। और ये जो गोल्डन क्रिसेंट है तो ये ड्रग्स और ये सारी चीज़ें जो हैं वो प्रोड्यूस और डिस्ट्रीब्यूट की जाती है और भारत तक ये सारी चीज़ें जो हैं वो पहुंचाई जाती हैं। अब तो हम देखते हैं कि पंजाब के कुछ एरिया में पाकिस्तान में पाकिस्तान के जो ड्रोन्स हैं उनके माध्यम से फिर ये ड्रग्स के पैकेट्स जो हैं उनको लॉन्च किया जाता है।
तो ये जो चीज़ अभी बर्स्ट हुई इंटरनेशनल ड्रग रैकेट, तो इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट एजेंसीज को कोलैबोरेट और कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा। होम मिनिस्टर अमित शाह साहब ने कहा है कि इस इस ड्रग की जो ये एक ड्रग का जो प्रॉब्लम है, ड्रग्स ड्रग माफियाज और ये सारी चीज़ें जो ऑपरेट कर रही है, तो जॉइंटली हमें लड़ना होगा। और उन्होंने कहा कि ये गोल्डन क्रेसेंट और गोल्डन ट्रायंगल जो हैं ये डेथ क्रेसेंट और डेथ ट्रायंगल हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि हमारे यंगस्टर्स जो हैं उनको बर्बाद करने के लिए ये एक स्ट्रेटजी जो है नार्को टेररिज्म जिसको कहते हैं, तो इसका इस्तेमाल हो रहा है। फिर ये ड्रग्स के जो पैसे हैं, इन्हीं पैसों का इस्तेमाल जो है वो बंदूकें खरीदने के लिए, सरकार को डिस्टर्ब करने के लिए, समाज को डिस्टर्ब करने के लिए इन सारे पैसों का इस्तेमाल जो है टेररिज्म और इन सारी चीज़ों के लिए भी होता है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट अब ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी फॉलो कर रही है when it comes to illicit drug trade. और जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी जो है वो भी एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी हमारे लिए कि हम दुनिया के मोस्ट इम्पोर्टेंट देशों को इस बात से you know इस बात से अवेयर करें और अवेयर के साथ साथ एक प्लेटफॉर्म क्रिएट करें कि हम मिलकर ये ड्रग का जो ट्रेड है उसके खिलाफ लड़ाई लड़ें। और इसी के साथ साथ दूसरे इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पर भी हमें इस चीज़ को स्प्रेड करना है कि अवेयरनेस स्प्रेड करनी है और कोलैबोरेशंस क्रिएट करने हैं ताकि मिलजुल कर हम ये जो ड्रग है या फिर ये पूरी जो इंडस्ट्री है उसको ख़त्म करने के लिए जो भी कोशिश की जा सकती है उसको फॉलो करें। And that's basically everything in today's discussion, dear friends. Uh, you can support Mission Life. We do support Mission Life. Mission Life is basically, basically about uh, fighting against uh, climate change, right? Uh, and that's everything from my side. Thank you very much for watching this video. और जाने से पहले क्या आपने फोकस जो एक नई सीरीज स्टार्ट हुई है जिसमें हम फोकस क्या है, कंसंट्रेशन क्या है, ये सारी चीज़ों के साइंस और आर्ट को समझ रहे हैं, आर्ट एंड साइंस को समझने की कोशिश कर रहे हैं, तो अभी तक इसके चार लेक्चर्स आ चुके हैं। आज फिफ्थ लेक्चर जो है वो शाम को लॉन्च होगा। तो क्या आपने ये लेक्चर्स देखे हैं? अगर नहीं देखे हैं then do check them out. This lectures, this discussions will help you a lot, guarantee है। And that's everything. I'll see you soon. Till then, enjoy your studies. God bless you all. Jai Hind.